Welcome to Unique Classes of DBG. हमारे पास चैप्टर टू है। चैप्टर वन हम सभी क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, ये चैप्टर टू है। इसका क्वेश्चन हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। देखिए क्या नाम है, None Linear Partial Differential Equation of First Order. तो देखिए आपको इसमें चार टाइप है, क्या है, चार टाइप। देखिए अभी जो हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज वन ए टू ए है, जो आपको वो फर्स्ट टाइप पे बेस्ड है। तो देखिए मैं आपको दिखा दूँ, ये Type 1 है। देखिए Type 1 में P और Q सिर्फ प्रेजेंट होगा, इसका ये मतलब हो चुका वो इस तरीके से होगा। देखिए ना ये फॉर्म पे होगा, F P E और Q, तो इस फॉर्म पर आपको ये होगा। तो देखिए आपको यहाँ पर जो है क्वेश्चन देखते कैसा है। तो ये हमारे पास एक्सरसाइज टू है, देख लीजिए एक्सरसाइज टू है। क्वेश्चन हमारे पास एट प्रश्न है, कितना है टोटल एट है। चलिए मैं इस आठ क्वेश्चन को क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करते हैं, देख लीजिए इस तरीके से। चलिए सॉल्व कर लेते हैं इसे क्वेश्चन नंबर वन को। फिलहाल देखिए ये एक्सरसाइज टू है, हम आपको टू बी दिखा देते हैं। देखिए टू बी में आपको इस तरीके से क्वेश्चन है, देख लीजिए, ठीक है। या मतलब आपको Type 2 पर बेस्ड है। देखिए इसमें आपको टोटल टेन क्वेश्चन है। टू बी के बाद भी है, मतलब टू सी है, टू सी देख लीजिए आपको इस तरीके से, ये थ्री मतलब तीसरा टाइप पे ये क्वेश्चन है। चलिए आप टू सी के बाद टू डी आएगा जो आपको इस तरीके से। तो हम आपको टू ए का आपको क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करते हैं। देखिए ये है क्वेश्चन नंबर वन, P बराबर E का पावर Q है। तो गिवन इक्वेशन मतलब आप इस इक्वेशन को क्या कीजिए, नोट कर लीजिए, ओके। उसके बाद आपको क्या करना है, लेट द कंप्लीट इंटीग्रल। देखिए आपको कंप्लीट इंटीग्रल के लिखने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, z बराबर a x plus b y plus c, जहां आपको ये p बराबर a काम करता है और q बराबर क्या काम करता है, b काम करता है, ठीक है। हमको क्या करना है, यहाँ से आपको जो है b का या फिर आपको a का एक मान निकाल लेना और इसमें सब्स्टिट्यूट कर देना, मतलब पुट कर देना। तो देखिए अपन क्या कर दिया, देखिए ये p बराबर e का पावर q है ना, तो p के जगह पर a डाल दिया जाएगा, p के जगह पर a, और जहां पर आपको q है उसके जगह पर आपको b। हो चुका है चेंज, हाँ बिल्कुल चेंज हो चुका है। मतलब ये a बराबर ये चीज़, ये e का पावर में है ना, इसको इधर भेज दीजिए, लॉग बन जाएगा, बिल्कुल लॉग बन जाएगा। द कंप्लीट इंटीग्रल, इसका ये मतलब हो चुका है आपको b के जगह पर जो है लॉग ए डालना है। क्या डालना, लॉग ए, किस में, किस में, इस चीज़ में, ये z x b के जगह पर log a into y plus c. तो ये आपका कंप्लीट सॉल्यूशन है, बस नॉर्मल क्वेश्चन था। हम क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करते, देखिए ये इस तरीके से है। इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपको ये कंप्लीट इंटीग्रल तो ये लिखना है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको p के जगह पर ए, q के जगह पर b, सेम टू सेम काम है। अब आपको देखिए क्वेश्चन में जो है ना ये p बराबर two q square plus one है ना ये वाला, इसमें आपको p के जगह पर a और q के जगह पर b पुट कर दीजिए। आप यहाँ पर देखिए a बराबर two b square plus one, मतलब टू बी स्क्वायर को आप अकेला कर लीजिएगा तो a minus one, b square को अकेला करिए तो ए माइनस वन बट्टा टू। कंप्लीट इंटीग्रल मतलब आपको क्या करना है, अच्छा एक चीज़ है, ये बी स्क्वायर का मान आपको इतना आ चुका है नहीं, तो आप ऐसा करिए, चलिए पहले हम देख लेते हैं ए और ए निकल चुका आपको, ए यहाँ पर ए का मान ही इसमें सब्स्टिट्यूट कर दीजिए। देखिए ना ये चीज़ यहाँ पर जेड बराबर ये चीज़ है ना, ए के जगह पर आप two B square plus one डाल दीजिए, ए के जगह पर two B square plus one डाल दीजिए। बी का आपको देखिए आपको ये रूट में आ जाएगा तो बी का मान नहीं डालिए, ए का मान डाल दीजिए, जिससे आपको ये कंप्लीट इंटीग्रल आ चुका है। अब देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर तीन है जो आपको दिखता है इस तरीके से। तो अपन इसे क्या करेंगे, कंप्लीट इंटीग्रल तो लिखेंगे ही, उसके बाद पी के जगह पर ए, क्यू की जगह पर बी काम करेगा। देखिए इसमें पुट करिए ए स्क्वायर और क्यू मतलब बी स्क्वायर, मतलब बी का मान under root one minus A square. अब इसे कंप्लीट इंटीग्रल मतलब आपको बी के जगह पर ये मान क्या किया, सब्स्टिट्यूट कर दिया, तो आ चुका है ये कंप्लीट इंटीग्रल। देखिए यहाँ पर आपको एक ए बराबर मान लिया गया cos alpha, cos alpha, alpha मतलब क्या, कांस्टेंट ले लिया गया, मान लिया गया। तो आपको वन माइनस ए स्क्वायर, इसका क्या मतलब हो चुका है, तो आप एक चीज़ जानते हैं ना, साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus I one minus cos square theta होता है भाई, स्क्वायर हटा तो क्या रूट चढ़ेगा, वही चीज़ है आपको कॉस अल्फा की जगह पे डाल दिया गया, तो बस ये आपको क्या हो जाएगा, आपको सब्स्टिट्यूट इसके जगह पर आपको हो जाएगा साइन अल्फा और ए के जगह पर कॉस अल्फा, बस ये आपको क्या हो चुका है, चेंजिंग हो चुका है। तो हमारे पास अगला प्रश्न है आपको चार नंबर, दिखता कैसा इस तरीके से, आपको यहाँ पर पी का पावर टू, क्यू का पावर थ्री बराबर वन, हम कंप्लीट इंटीग्रल यहाँ से लिख लिया ये चीज़, पी के जगह पर ए, क्यू के जगह पर बी। अब आपको क्या करना, कोई एक को अकेला करना, बी को अकेला कर लिया गया तो ए नीचे चला जा चुका है, मतलब आपको बी का पावर थ्री, तो ये आपको इधर जाएगा तो क्या होगा, minus two one by three बनेगा, मतलब गुना में आ जाएगा तो माइनस टू बट्टा थ्री। कंप्लीट इंटीग्रल मतलब आपको बी की जगह पर ये क्या करना, सब्स्टिट्यूट कर देना, तो बी की जगह पर ये आपको क्या कर दिया गया, सब्स्टिट्यूट कर दिया गया। हमारे पास अगला प्रश्न भी है, जैसे क्वेश्चन नंबर आपको फाइव है, ये आपको इस तरीके से दिखता है, P square minus Q square बराबर का चार, कंप्लीट इंटीग्रल लिखना कोई दिक्कत नहीं है, पी के जगह पर ए, क्यू की जगह पर बी, यहाँ तक तो आपको समझ में आता ही होगा, दिक्कत नहीं है। ये आप पुट करते ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, मतलब ए स्क्वायर बराबर क्या लिखेंगे आपको, ये चार प्लस बी स्क्वायर, यदि बी स्क्वायर को अकेला करते तो ए स्क्वायर माइनस का चार, मतलब आपको बी का मान आपको ये चीज़ आ चुका है, ओके, ए स्क्वायर माइनस का चार, तो बी के जगह पर ए स्क्वायर माइनस चार पुट कर दिया गया, ओके, बराबर टू सेक अल्फा। तो आपको क्या हो जाएगा यहाँ पर ए, ए का मान यहाँ पर डाल दीजिएगा ना, तो दो का स्क्वायर आपको चार और sec square tan square alpha, नहीं कैसे चार यहाँ से पहले कॉमन लिया जाएगा, नहीं हाँ चार common sec square theta minus one नहीं हो जाएगा आपको, sec square theta minus one tan square theta मतलब टू टेन अल्फा बाहर आ चुका है, चार का टू और टेन अल्फा। यहाँ से आपको देखिए ये, ये चीज़ है आपको, ये आपको ए के जगह पर और ये आपको क्या चीज़ की जगह पर आपको ए स्क्वायर ए अंडर रूट ये इसका मान निकाले थे ना, तो इसका मान ये इसका मान निकाले थे, मतलब इसको चेंज किए थे, तो आपको या क्या करना, पुट कर देना इसके जगह पे टू टेन अल्फा, ओके। ए का मान पहले था तो ए का मान सब्स्टिट्यूट करने के बाद हुआ। तो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है जो आपको इस तरीके से दिखता है। गिवन इक्वेशन कंप्लीट इंटीग्रल निकाल लेते, जेड बराबर A X plus B Y plus C, P के जगह पर ए, क्यू के जगह पर बी आ चुका है, मतलब ए बी बराबर ए बी मतलब क्या चीज़, ये ए था, ए को मतलब बी वाले को उठा के लाया, बी कॉमन ले लिया गया, तो बी बराबर ए बट्टा में वन माइनस से। चलिए इसमें भी मुश्किल नहीं है, कंप्लीट इंटीग्रल मतलब बी की जगह पर ये चीज़ पुट कर दिया गया, ये कंप्लीट इंटीग्रल आ चुका है। अब यहाँ पर क्या किया गया फिर देखिए, ए के जगह पर ए प्लस वन लिया गया, कंप्लीट सॉल्यूशन देन। आपको देखिए ए के जगह पर ए प्लस वन, यहाँ पर ए प्लस वन आ जाएगा, ये ऊपर में ए प्लस वन, नीचे ए प्लस वन, मतलब आपको ए के जगह पर ये भी कांस्टेंट ही है ए प्लस वन, तो यहाँ वन वन कैंसिल, मतलब आपको ये ए दोनों के डिवाइड में चला जाएगा, तो ए बट्टा ए और यहाँ पर आपको वन बट्टा में ए, मतलब वन प्लस वन बट्टा में और ये आपको एक्स इंटू में वन प्लस ए, बस आपको छुट्टों का मतलब बढ़ाने के लिए काम कर दिया गया। ओके, बस क्वेश्चन नंबर सात इस तरीके से है। इसमें देखिए जेड दिख रहा है, पहले जेड से हमने क्या किया, डिवाइड कर दिया, जेड हट जाएगा यहाँ से, सबके डिवाइड में जेड आ चुका है बिल्कुल। पी को लिख दीजिए डेल जेड बट्टा में डेल एक्स, क्यू को लिख दीजिए डेल जेड बट्टा में डेल वाई, ये लिख सकते हैं। हम्म। ये वाई एक्स स्क्वायर था, पी स्क्वायर था, इसलिए आपको क्या हो चुका है ये स्क्वायर। यहाँ पर तो सिंबल मतलब जेड था तो इसको रूट जेड लिख दिया गया, स्क्वायरिंग करेंगे तो फिर से जेड हो जाएगा। ओके, तो अब देखिए आपको यहाँ पर लेट करना, मतलब मान लेना डेल एक्स बट्टा में एक्स बराबर में क्या आ जाएगा आपको डेल एक्स। अब इसका ये चीज़ तो अपन ले लिया, मतलब लेट किया गया, ये लॉग एक्स और ये क्या आ जाएगा आपको एक्स आ जाएगा इंटीग्रेशन। अब देखिए यहाँ पर इसका आपको ये चीज़ मान लिया गया कैपिटल, ये कैपिटल एक्स है कैपिटल वाई है, इसे मान लिया गया आपको ये चीज़, तो ये आपको इसका इंटीग्रेशन लॉग वाई और इसका आपको वाई। आगे आल्सो वन बट्टा अंडर रूट जेड, मैं इसलिए लिया, देखिए यहाँ पर आपको देखिए ना एक इस चीज़ का जिक्र है एक बट्टा रूट जेड का, तो इसीलिए आपको इसको भी मान लिया गया डेल जेड, मतलब आप इसका वन बट्टा रूट जेड मतलब टू रूट जेड बराबर में आपको क्या हो चुका है जेड हो चुका है। तो देखिए फ्रॉम इक्वेशन टू एंड फोर से आ जाते हैं, तो देखिए टू में क्या है फोर में क्या है, देखिए फोर में डेल जेड है और टू में आपको डेल एक्स है। हमको यहाँ पर जो है डेल जेड को ऊपर लाना है, क्या लाना है ऊपर में डेल जेड को लाना है, मतलब आपको जो है ये चार में डिवाइड कर दीजिए टू से, मतलब डेल जेड को ऊपर लाना है डेल एक्स नीचे। अब देखिए ये मान सब्स्टिट्यूट कर दिया गया, तो आपको यहाँ से क्या आ जाएगा ये वन बट्टा रूट जेड डेल जेड होगा ही, और ये आपको एक्स से तो कोई दिक्कत नहीं, पलटी मार देगा। अब देखिए ये एक्स बट्टा में ये चीज़ और ये चीज़, ये सेम टू सेम समीकरण वन में है, मतलब इक्वेशन वन में ये चीज़ है ना, इसके जगह पर आप कैपिटल डेल एक्स बट्टा में आपको डेल एक्स डाल सकते हैं यहाँ पर, मतलब कहाँ जा चुका है देखिए ना एक ये चीज़, ये डेल जेड बट्टा में डेल एक्स। और देखिए मैं जब तीन और चार से चलते हैं उसमें भी डेल जेड को ऊपर रखेंगे, क्योंकि लाना हमें जो है ना डेल जेड ऊपर में और डेल वाई, तो यहाँ से आपको ये चीज़, ये चीज़ आपको फ्रॉम इक्वेशन वन में मौजूद है, मतलब आपको इसके जगह पर आपको क्या आ जाएगा ये, तो सब्स्टिट्यूट कर दिया गया फ्रॉम इक्वेशन वन से। ये इसे जो है आपको देखिए पी के तरह डिनोट करिए, पी स्क्वायर मतलब क्यू स्क्वायर, ये पी के तरह दिख रहा है, ये क्यू के दिख रहा है, मतलब Type 1 पर ये आ चुका है। कंप्लीट इंटीग्रल आपको ये निकालना है, जेड बराबर X plus B Y plus C, P के जगह पर ए, क्यू के जगह पर बी, मतलब आपको यहाँ पर क्या कर, किस में, किसमें पुट करेंगे इस वाले में, okay A square B square मतलब बी का मान आपको ये under root one minus A square, ये चीज़ कंप्लीट इंटीग्रल है। यहाँ पर आपको बी के जगह पर मान रख दिया गया, कैपिटल वाई का मान कैपिटल एक्स का मान, देखिए ये लॉग एक्स लॉग वाई या जेड का मान टू रूट जेड, ये जेड की जगह पे और ये कैपिटल एक्स की जगह पर ये कैपिटल वाई की जगह पर मान पुट कर दिया गया। हमारा क्वेश्चन नंबर आठ है जो दिखता है इस तरीके से।
देखिए यहाँ पर पी क्यू दिख रहा है ना, पी क्यू दिख रहा है ना, हाँ पी का मान डाल दीजिए डेल जेड बटा में डेल एक्स, क्यू का मान डेल जेड बटा में डेल वाई। ओके, अब देखिए यहाँ से आपको, अच्छा ये चीज़ है, ये डेल जेड बटा में डेल वाई, डेल जेड बटा में डेल वाई। अब देखिए यहाँ पर आपको जो है ये एक्स वाला है, दिक्कत नहीं है, आपको जेड स्क्वायर से इसमें डिवाइड कर दीजिए, इधर इंटू में है तो नीचे जेड स्क्वायर आ जाएगा, दोनों को जेड दीजिए, एक एक्स बच्चा इसको जेड दे दिया और यहाँ पर भी जेड डाल दिया, गुना करेंगे तो वापस से जेड स्क्वायर मिल जाएगा। ओके, ये डेल जेड है। तो आगे हम आपको बात कर दें यहाँ पे कि ये चीज़ आपको ऐसा आ चुका है, ये बराबर में वन, इसे इक्वेशन फर्स्ट मान लिया गया। अब हम क्या करते हैं, डेल जेड बट्टा में डेल एक्स बराबर में ए, डेल जेड बट्टा में एक्स बराबर में डेल एक्स मान लिया गया, मतलब इसका लॉग एक्स बराबर में एक्स, इसका लॉग वाई बराबर में वाई, लॉग जेड बराबर में Z. Okay, from equation first में ये चीज़ है। देखिए आपको इक्वेशन फर्स्ट में जाएंगे तो यहाँ पर आपको सात की तरह नहीं बनाया गया है, ये डेल जेड बट्टा में डेल एक्स था, मैंने कहा किया ये डेल जेड बट्टा में जेड लिख दिया। ओके, और ये एक्स बट्टा में डेल एक्स, मतलब आप देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एक्स बट्टा में डेल एक्स मतलब वन बट्टा डेल एक्स है ना ये, हाँ वन बट्टा में डेल एक्स है ये। आप देखिए यहाँ पर वन बट्टा में डेल एक्स लिखा गया, जस्ट उल्टा है, उल्टा सोचिए ना, एक्स बट्टा में डेल एक्स करिएगा तो क्या लिखेंगे, वन बट्टा डेल एक्स ना, यहाँ पर भी वही चीज़ मौजूद है, यहाँ पर भी आपको उल्टा काम करता है यहाँ पे। ओके, और यहाँ पर आपको देखिए ये डेल जेड बट्टा में जेड को अकेला और ये वाई बट्टा में डेल वाई। ओके, तो यहाँ से आपको वन तो रहेगा ही बराबर में, और यहाँ से देखिए डेल जेड बट्टा में डेल एक्स आ चुका है, डेल जेड बट्टा में डेल वाई आ चुका है, बतवा वही है जैसे क्वेश्चन नंबर सात में सॉल्व किए थे, लेकिन यहाँ पर थोड़ा अलग कर दिए थे। आपको ये फॉर्म पर आ चुका है, ये पी और ये क्यू बराबर वन। कंप्लीट इंटीग्रल लिखना, जेड बराबर x plus b y plus c, complete integral मतलब आपको जो है ये पी के जगह पर ए, क्यू के जगह पर बी, मतलब ए बी बराबर ये, तो बी बराबर वन बट्टा में ए, या बी के जगह पर मान पुट कर दिए क्या, वाई का मान कैपिटल वाई का मान लॉग वाई, कैपिटल एक्स का मान लॉग एक्स, कैपिटल जेड का मान लॉग जेड। ये देखिए सब में लॉग है ना, ये इसे भी सी है ना, इसे लॉग सी ले लीजिए, इसमें आपको log m m plus n, तो मतलब लॉग एम इंटू एन, दोनों का लॉग हटा दीजिए, मतलब जेड बराबर आपको ये फाइनली सॉल्यूशन आपको क्या हो चुका, आ चुका है। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका आठ था जो आपका सॉल्व हो चुका है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।